रादे किष्णा दोस्तो वेलकम बेक टू माई चैनल इंडियन ब्लोगर मॉमंट मी आपसे भी कस वागत करती दोस्तों मैं अपने इस चैनल पर तो जर्माश्मी के पाउंड पर पर मैंने अपने लड़ू गुपाल जी की किया गर्ब ग्रेप में स्ताफना तो किस परकार मैं जो हम खीरा या सिताफल जिसे हम कद्दू भी कहते हैं उसको हमें तने वाला लेना चाहिए तो तने वाला अगर हमें ना मिले तो क्या हम पूजा नहीं करेंगे ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों हम बिना तने वाला खीरा या सिताफल जो है उसको भी हम पूजा में ले सकते हैं और अपने लड़ू गोपाल की उसमें स्तापना कर सकते हैं तो मैं अपने लड़ू गोपाल की इसी में स्तापना कर रही हूँ यह अंदर कितनी आस्ता है परवू के परती यही सब चीजे माइने रखते हैं तो जो भी उस समय उपलब दो बस्ते हैं उन्हीं का प्रयोग करके अपनी पूजा का आरम कर सकते हैं तो मैंने चकोर अकार में सिक्टी की साइता से काट लिया है दोस्तों और इसमें हम चाकू का प्रियोग नहीं करते क्योंकि यह हमारे लड्डू गॉपाल जी का गर्ब ग्रह है। दोस्तों मैंने खीरे को अच्छे से साफ करके इसके बीज बहर निकाल दी है। और इसका उपर का जो मैंने खीरे का चिलता मोटा लिया है ताकि इसको मच्छे से कवर कर सके बाद में। और यह हमारे छोटे से लड्डू गॉपाल जी तो हम इनका करेंगे रात्री में जनम उस्तव और यह इसमें जारे है गर्ब ग्रह में। अब कर रही है अपने लड्डू गॉपाल जी को गर्ब ग्रह में स्तापी तो हमारे लड्डू गॉपाल जी जा रहे है अब ग्रह में और रात्री में होगा इनका जनम तो चली हम इनको बठाते हैं इस छोटे से हीरे के अंदर और छोटे से लड्डू गॉपाल जी का जनम होगा भुरात्री में तो इसको नski मैं अब ठादिया और यह तो भार आ गए छिलिए फिर से इनको बेठाबते हैं तो इनको वरती में आब लेके आएंगे और इनका करेंगे जनम और और इनका कर ऒर सुझागाद जनम के बाद हम उनको पंचमली से सनान कराके इनको नई ड्रेस पनाएंगे तो मैंने ये सारी तयारी कर लिए तो इनकी ट्रेस इनका चंदन इत्र और मुकोट हाथ के कंगन गले में माला और इनके बाल नई बांसरी सब एक साथ रख लिया है और रात्री की कर लिए मैंने गुपाल जी की करते हैं सतापना गर्ब घरह में तो हमने फूल और फलो की बीच में उनको रख दिया है और रात्री में करेंगे हम अपने लडू गुपाल जी की पूजा और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगा बताएगा जरूर आगर पसंद आता तो लाइक करेगा दोस्तों और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें मैं मिलती हूँ जल्दी आपसे नए वीडियो में तर तक ले बाय टेक केर रादे किशना